birju suar के परिवार में मातम छाया होता है। दरअसल birju suar तीन महीने से लापता होता है, जिसकी याद में बिरजू की पत्नी और उसका पूरा परिवार गम के समंदर में डूब जाता है। तभी बिरजू की पत्नी ढेकली सुवरी आती है और बोलती है, तुम लोग पानी पियो, मेरा मन नहीं है पीने का। ये बोलकर ढेकली साइड में चली जाती है। तभी ढेकली की बहन केकड़ी सुवरी अपनी बहन के पास जाती है और बोलती है, दीदी आप जीजाजी की याद में इतना उदास मत रहो, वो एक दिन लौट कर जरूर आएंगे, आपको मेरी कसम है, प्लीज थोड़ा सा पानी पी लो। ये सुनकर ढेकली बोलती है, मुझे पीने का शौक नहीं, पीती हूँ गम भुलाने को। ये बोलकर ढेकली भी पानी पीने लगती है। पानी पीते पीते अचानक ढेकली और केकड़ी अपनी मुंडी ऊपर करती है और आसपास देखने लगती है। तभी ढेकली बोलती है, केकड़ी अपनी आंखों की गोटियों को घुमाती रहना, क्या पता तेरे जीजाजी हमें दिख जाएं। लेकिन केकड़ी की गोटियां इतनी आसानी से बिरजू को देख नहीं पाएगी, क्योंकि birju suar तो इन लोगों से कई दूर यहाँ गोते खा रहा होता है। ऊपर से बिरजू के पीछे कई मुल्कों के जानवर भी पड़े होते हैं।